नमस्कार, आज हम बात करेंगे, हेपटाइटिस क्या होता है और हेपटाइटिस की टाइप्स क्या होती हैं? So, हेपटाइटिस दो शब्दों से बना है, हेपार जो मतलब होता है जिसका लिवर और इटिस विच मीन्स की इन्फेक्शन, So, हेपटाइटिस is infection of the liver, predominantly दो तरह का हेपटाइटिस होता है, एक जो इन्फेक्शन से होता है, बलड बॉन इन्फेक्शन से, जैसे की हेपटाइटिस B, हेपटाइटिस C, उसके लिए बलड का कॉंटेक्ट होना जरूरी है उस इन्फेक्शन को फैलने के लिए, दूसरा हेपटाइटिस होता है, जो कि हेपटाइटिस A और हेपटाइटिस E होता है, हेपटाइटिस A और E, फूड और वाटर से होने वाला, अक्यूट हेपटाइटिस कॉज करता है, जिसमें पीलिया होता है, मरीज को भूक लगनी बंद हो जाती है, और हेपटाइटिस B और C, ज क्योंकि इनके इलाज की प्रक्रिया एकदम अलग-अलग है धन्यवाद